हेलो नमस्कार, जय हिंद। अगर आपने उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म अप्लाई किया तो अप्लाई करने वाले हैं अथवा अप्लाई कर रहे हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। बहुत ज़रूरी सूचना लेकर आया हूँ और एक एक मिस्टेक से आपका फॉर्म कैंसिल हो सकता है, तो ज़रा इस वीडियो को देख कर ही जाएंगे। कई कुछ बच्चों के क्वेश्चन आ रहे हैं, बार बार मैसेज आ रहे हैं, तो मैंने सोचा कि मैसेज इतने सारे आ रहे हैं, इतने सारे क्वेश्चन कन्फ्यूजन है, तो क्यों ना एक वीडियो बनाकर ही सबको सबका कन्फ्यूजन दूर कर दूँ। तो कुछ क्वेश्चन है मैं आप लोगों के सामने रख दे रहा हूँ, सभी का कन्फ्यूजन दूर कर दे रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है कि Digilocker से upload करना है क्या upload documents? तो पहले Digilocker का ऑप्शन नहीं आया था, लेकिन अब Digilocker का ऑप्शन आ गया है। आप चाहें तो Digilocker से अपना documents upload करना चाहते कर सकते हैं, लेकिन आपने पहले ही कर लिया है अथवा Digilocker आने के बाद भी अगर किया है लेकिन स्कैन करके किया है तो कोई समस्या नहीं है, वो ऑप्शन है आपके पास। चाहे तो Digilocker से कर सकते हैं, चाहे तो नहीं कर सकते हैं। आपने स्कैन करके किया है, Digilocker से नहीं किया है तो कोई समस्या नहीं, सही है। और आपने Digilocker से किया तो भी सही है, दोनों ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलह के बाद पेमेंट कर सकते हैं क्या? तो बिल्कुल नहीं कर सकते, सोलह के बाद पेमेंट नहीं कर सकते, अठारह सोलह तक ही कर सकते हैं। तो उसके बाद सत्रह अठारह केवल करेक्शन कर सकते हैं, पेमेंट नहीं कर सकते। तीसरा क्वेश्चन ये है, करेक्शन कल तक कर पाएंगे क्या? करेक्शन कब तक कर पाएंगे? करेक्शन जो है अठारह तक कर पाएंगे, सोलह के बाद सत्रह अठारह तक कर पाएंगे, अठारह जनवरी तक करेक्शन कर पाएंगे। करेक्शन कितनी बार किया जा सकता है? तो ध्यान देंगे, जब कुछ आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ भी गलती हो जाए और करेक्शन करना है तो ध्यान देंगे कहाँ कहाँ करेक्शन है, उसको पहले ही पेज पर लिख लें ये चीज़ करेक्ट करना है। और करेक्ट करते समय बहुत ध्यान बारीकी से सभी चीज़ों को करेक्ट कर लें, क्योंकि करेक्शन एक बार कर सकते हैं। दो बार एप्लीकेशन फिल कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि दो बार एप्लीकेशन फिल कर दिए हैं तो क्या इसमें क्या होगा? तो दो बार अगर एप्लीकेशन फिल कर दिए हैं तो लास्ट वाला जो आपने एप्लीकेशन फिल किया है उसी लास्ट वाला को माना जाएगा, फर्स्ट वाला को कैंसिल कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो बार एप्लीकेशन फिल कर दिए हैं लेकिन फर्स्ट वाले एप्लीकेशन को पेमेंट किए हैं, सेकंड वाले को नहीं किए हैं, तो जो पेमेंट कर दिए हैं उसको सबमिट कर देंगे अथवा नहीं सबमिट कर देंगे, और वही सबमिट किया हुआ फर्स्ट वाला जिसको पेमेंट किए हैं उसी को मान लिया जाएगा, सेकंड वाला को कैंसिल कर दीजिए। लेकिन ध्यान देंगे, अगर दोनों को पेमेंट कर दिए हैं तो सेकंड वाला को माना जाएगा, फर्स्ट वाला को कैंसिल किया जाएगा। अगर किसी पर पेमेंट नहीं किया है तो कर दें, लास्ट वाला पर कर दें, ज़्यादा बेटर होगा, या किसी एक पर कर दें पेमेंट एक ही बार। अगर कई बार एप्लीकेशन फॉर्म documents में नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि documents में जब हम upload कर रहे हैं, documents में लिख रहे हैं, डिटेल्स लिख रहे हैं, तो यूपी नहीं, जैसे बोर्ड ऑफ उत्तर प्रदेश से हाई स्कूल एजुकेशन लिखना चाहते हैं, Uttar board of high school and intermediate education Uttar Pradesh लिखना चाहते हैं, तो उत्तर प्रदेश को अगर यूपी लिखना चाहते हैं तो उसमें डाट लगा रहे हैं तो गलती आ रहा है, तो इसका आंसर ये है कि डाट नहीं लगा सकते, स्पेशल करेक्टर नहीं लगा सकते, डाट भी स्पेशल करेक्टर में वो नहीं लगा सकते, ऐसे लिख दें यूपी, या उत्तर प्रदेश पूरा लिख दें या यूपी लिख दें, कोई दिक्कत है नहीं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजी लॉकर से अपलोड कर दिए हैं, क्या मान्य होगा? हाँ बिल्कुल मान्य होगा। Digilocker से अपलोड कर दिए हैं तो भी मान्य होगा, या स्कैन करके अपलोड कर दिए हैं तो भी मान्य होगा, या फोटो खींचकर ऐसा स्कैन मान लिए हैं उसको और अच्छा सा लग रहा है कि स्कैन किया गया है तो साफ सुथरा दिख रहा है, सब कुछ ठीक है, तो वो भी मान्य होगा, उसमें कोई समस्या है नहीं। पेमेंट नहीं किए हैं तो क्या एडिट के वैलिडिटी में कर सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते, एडिट की वैलिडिटी में नहीं कर सकते, सोलह तक ही पेमेंट करना होगा आपको। एडिट की वैलिडिटी का चक्कर में ना पड़े, सोलह तक पेमेंट कर दें। कोई डॉक्यूमेंट छूट गया तो क्या एडिट में अपलोड कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। आपका पा, आपके पास जो है कि एडिट का जो टाइम होगा सोलह के बाद सत्रह और अठारह का जो टाइम होगा उसमें एडिट करके आप documents को अपलोड कर सकते हैं, अगर आपके पास documents अवेलेबल नहीं हो और अठारह तक हो जाना है तो। लेकिन ध्यान देंगे एक ही बार खुलेगा, एक एक ही बार खोलकर और एक ही बार में सब कुछ एडिट कर देंगे, क्योंकि एक बार एडिट करना ही एक बार में ही एडिट करना है। तो ये जानकारी कैसे लगी जरा वीडियो को शेयर करके बताएं। वीडियो को अच्छा लगा तो शेयर कर दें, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।